Rabri Devi के आवास पर ED के अधिकारी पहुंचे थे और ED के अधिकारी ने rabri devi के आवास पर कुछ महत्वपूर्ण कागजात, दस्तावेज सौंपे हैं और ये माना जा रहा है कि ये दस्तावेज समन था। आपको बता दें कि rabri devi, उनकी बेटी हेमा यादव, मीसा भारती को राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश होने का निर्देश दिया गया था 16 तारीख को। उस दिन पूरी सुनवाई हुई थी और उस सुनवाई के बाद नई तारीख तय की गई 20 जनवरी को, जब फिर से अगली सुनवाई होगी। उससे पहले ED के अधिकारी rabri devi के आवास पर पहुंचते हैं, चर्चाओं का बाजार गर्म हो जाता है और लैंड फॉर जॉब मामले में पूरा परिवार जो है वो कहीं ना कहीं ED सीबीआई के, के जांच के दायरे में है और लगातार जांच पड़ताल चल रही है। आज जब rabri devi के आवास पर ED के अधिकारी पहुंचे तो चर्चाओं का बाजार एक बार फिर से गर्म हो गया है। ये माना जा रहा है कि ED लगातार ये कोशिश कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में हासिल की जा सके और यही वजह है कि ED के अधिकारी भी लगातार जो समन होता है वो जारी कर रहे हैं lalu परिवार को और ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि जब तेजस्वी यादव से जब भी इस मामले में पूछताछ की गई है या फिर तेजस्वी यादव से जब भी सवाल लेने का कोशिश किया गया है, तेजस्वी यादव ने साफ तौर पर कहा है कि ये पूछताछ चलती रहेगी और जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आएंगे ये पूछताछ और तेज होगी और कहीं ना कहीं आरजेडी की तरफ से पूरे मामले को राजनीतिक बता दिया गया है, चुनाव से पहले की कवायद बता दिया गया है। देखना दिलचस्प होगा कि आगे lalu परिवार या फिर rabri devi की तरफ से और क्या जवाब ED को दिया जाता है। कैमरा पर्सन श्याम के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news, पटना।